Hello everyone, welcome to Goldie's tasteful kitchen. आज हम लेकर आए हैं एक बहुत यमी सी मटर पनीर की सब्ज़ी। और ये हम गेस्ट हाउस में थे तो हमारे एक भैया थे कृष्णा, वो बनाते थे। बहुत दिन से मैं ये डालना चाह रही थी, आज मुझे मौका मिला है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अलग सी रेसिपी है। ये देखिए, हमने वन फोर्थ कप मटर ले लिया है, फ्रोजन मटर ले सकते हैं, मैंने फ्रोजन लिया है, आप फ्रेश ले सकते हैं। और 250 ग्राम मैंने पनीर के क्यूब्स कर लिए हैं। ये मैंने एक चम्मच जीरा लिया है, नमक स्वाद के अनुसार है। वन फोर्थ कप मूंगफली ली है, ये देखिए मूंगफली ली है छिलका उतरी हुई। दो टमाटर को हमने मोटा मोटा चॉप कर लिया है। एक से डेढ़ हरी मिर्च यूज़ करें अपने स्वाद के अनुसार। दो तेज पत्ता है, दो इंच अदरक है, आठ आठ से दस कलियाँ दस कलियाँ लहसुन है, तीन प्याज हैं जिनको हमने स्लाइस कर लिया है। देगी मिर्च, कश्मीरी मिर्च यूज़ करने वाले हैं। और इसमें जो सीक्रेट इंग्रेडिएंट है वो है ये एवरेस्ट का मीट मसाला। आप मीट मसाला सुनकर डर मत जाइएगा, इसका नाम मीट मसाला है, बट ये देखिए ग्रीन साइन है और ये वेज है, तो ये हम यूज करेंगे। और ये ऑयल है, कटा हुआ धनिया है गार्निश करने के लिए, ये क्रीम है अमूल की, आप फ्रेश मलाई भी ले सकते हैं, और ये कसूरी मेथी है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो हमने पैन में दो टेबलस्पून ऑयल हमने डाल लिया है। इसमें कोई भी आप खाने वाला ऑयल जो इस्तेमाल करते हैं वो डाल लीजिए। इसमें हम सबसे पहले अदरक और ये डाल रहे हैं लहसुन, और इसको स्लो टू मीडियम गैस पर भूनेंगे हम। बहुत ज़्यादा हमें नहीं भूनना है। इसके साथ ही हम डाल देंगे प्याज। स्लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें करना है। साथ ही हम डालेंगे इसमें ये हरी मिर्च। आप अगर तीखी है तो कम डालिए, और इसको हम अच्छे से चलाते हुए भूनेंगे। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स में, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट अपडेट जो है वो आप तक पहुँच सकें। और मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगी, अगर आप कोई रेसिपी ट्राई नहीं करेंगे तो पता नहीं चलेगा कि वो कैसी बनी है। अब हमें प्याज को उतना भूनना है कि ये पिंकिश हो जाए, ट्रांसलूसेंट हो जाए, और तेज फ्लेम पर बिल्कुल नहीं भूनना है। तो आप ये याद रखिए, ज़्यादा मसाले नहीं हैं और बहुत फटाफट बनने वाली सब्जी है। आप देखिएगा, क्योंकि हमने इसमें फ्रोजन मटर और पनीर यूज़ किया है तो पकाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। आप देखिए प्याज ट्रांसलूसेंट हो गई हैं, सॉफ्ट हो गई हैं। अब हम डाल देंगे इसमें ये टोमेटो। दो टमाटर हैं।
साथ ही हम ये मूंगफली डाल देंगे और टमाटर जब तक सॉफ्ट होएँगे तब तक हमको इसको पकाना है। इसमें मैं थोड़ा सा नमक डाल दूँगी ताकि टमाटर जो है वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाएँ। थोड़ा नमक इस समय डाल देंगे, थोड़ा ग्रेवी में बाद में डालेंगे टेस्ट करके इसको मिक्स करेंगे। ये देख रहे हैं आप, टोमेटो जो है वो बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम इसको गैस को करते हैं ऑफ और इसका ठंडा होने की वेट करते हैं। तो ये देखिए, हमने जो पेस्ट है उसको बहुत महीन पीस लिया है। हमें इसे छानने की जरूरत नहीं है। ठंडा करने के बाद हमने इसको पेस्ट को खूब अच्छे से पीस लिया है। अब हम इसका तड़का बनाते हैं। पैन में हम दो टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल को गर्म होने की इंतजार करते हैं। तेल गर्म हो गया है। अब हम डालेंगे इसमें जीरा, दो तेज पत्ता और इसको मिक्स करेंगे। गैस को बिल्कुल धीमा कर देंगे। और यहाँ पे एक बार मैं गैस बंद कर रही हूँ क्योंकि सूखे मसाले डाल रही हूँ। ये डाल रही हूँ मैं हल्दी आधा चम्मच, जो मैंने इंग्रेडिएंट्स में नहीं दिखाई थी आपको। और ये एक टेबलस्पून में कलर वाली जो रंग देती है कश्मीरी मिर्च वो डाल रही हूँ। ये बहुत जल्दी मसाले जो हैं वो जल जाते हैं, इसलिए आप गैस ऑफ करके ही डालिएगा। और अगर लगता है फिर भी कि जल रहे हैं तो थोड़ा सा आप पानी का छींटा दे दें। तो इस तरह से ये अच्छी खुशबू इसमें आने लगी है। जीरा हमारा अच्छा सा भुन गया और देखिए कुछ भी जला नहीं है। अब हम डालेंगे इसमें ये पेस्ट जो हमने ऑलरेडी बना के रखा है और बिल्कुल बारीक पीसना है इसको। गैस को हमने ऑन कर लिया है। यहाँ पर हम डाल रहे हैं ये एवरेस्ट का मीट मसाला। इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और पाउच हो तो आप एक पाउच डाल सकते हैं। अगर पाउच में भी आता है आप एक पाउच डाल दें। इसको भी हम हल्के से ऐसे भून लेंगे साइड में। और अब हम पूरा ये मसाला जो है वो मिला देंगे। बहुत अच्छी खुशबू है और देखिए आप, बहुत ज़्यादा मसाले भी इसमें यूज़ नहीं हुए हैं, खड़े मसाले। अब हमें इसे बहुत अच्छे से भूनना है। मिक्स कर दिया, देखिए कितनी अच्छी लग रही है ये। और मिक्सी में भी हमने थोड़ा सा पानी डाल के इसको निकाल लिया है। जो भी है मसाला वो बिल्कुल भी वेस्ट ना हो। तो यही ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सब स्वस्थ रहिए, अच्छा खाइए और यूँ ही एंजॉय कीजिए लाइफ को। उतार चढ़ाव सबकी ज़िंदगी में आते हैं, बट उससे घबराइए नहीं और आगे बढ़ते जाइए। तो ये कुकिंग भी जो है वो एक स्ट्रेस बस्टर है। आप करके देखिए, जब आप अपने हाथ से कुछ बनाते हैं तो बहुत यमी लगता है, बहुत खुशी होती है।
अब देखिए, पाँच से सात मिनट इसको भूनते हुए हो गया है और बहुत अच्छे से इसने कढ़ाई छोड़ना शुरू कर दिया है। आप ऐसे में ना टेस्ट करके भी देख सकते हैं कि कच्चा तो नहीं है। देखिए, जब अगर कच्चा रहेगा ना तो उसका फिर टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। और यहाँ मैं आपको बताऊँ, मैंने मूंगफली जो है वो रोस्टेड ली है। तो आप रोस्टेड मूंगफली भी यूज़ कर सकते हैं और दूसरी लेंगे तो पहले घी में भून लीजिए। अब हम इसमें जितनी ग्रेवी बनानी है उतना हम पानी डालेंगे। साथ में ये फ्रोजन मटर डाल देंगे। ये देखिए, अब हम इसमें पनीर डाल देंगे। पनीर बहुत पहले डाल के पकाना नहीं है, नहीं तो वो फिर हार्ड हो जाएगा। ये देखिए, अब हम इसको एक मिनट तक ढककर पकाएँगे। हमने टेस्ट करके देखा है, नमक जो है थोड़ा कम है तो हम इसमें नमक और ऐड कर देंगे। मैंने आपको बताया ना, आप जितना नमक, तेल, मिर्ची चाहें वो अपने इच्छा के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो चेक कर लेते हैं और ये देखिए कितनी बढ़िया ये सब्जी बनकर तैयार है। अब हम इसमें लास्ट में, मतलब जब आपको सर्व करना है तभी इसमें क्रीम डालिए, टू टेबलस्पून। और जो भी इंग्रेडिएंट्स हैं मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वो आप वहाँ से चेक कर लिया करें। अब हम इसमें थोड़ा सा हरे धनिए से गार्निश करेंगे इसको। और ये देखिए हमारी यमी सी लगने वाली सब्जी तैयार है। आइए करते हैं इसकी प्लेटिंग। तो ये देखिए हमारी यमी सी लगने वाली सब्जी जो है बनकर तैयार है। हमने हरे धनिए से गार्निश कर दिया है, थोड़ा सा देसी घी में रेड चिल्ली डालकर हमने उससे गार्निश कर दिया है। क्रीम है, बहुत यमी है, मुझे तो भाई बहुत अच्छी लगती है। आप ट्राई करके बताइए कि आपकी कैसी बनी। Thank you so much for watching my recipe.